दादी नानी के 36 घरेलु नुस्खे महिलाये जरूर सुने नमबर एक काला नमक पोसक तत्वा मिनरल से भरपूर होता है अगर नियमित रूप से इसका सेवन किया जाए तो हड्डिया मजबूत होती है नमबर दो दादों में दर्द होने पर लहसुन को तवे पर गरम कर ले और फिर उसको दादों के बीच रख ले इससे दर्द खत्म हो जाता है नमबर तीन जो औरतें अपने चेहरे पर मलाई में हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगाती है उन्हें कभी भी चेहरे पर जूरियों की समश्या नहीं होती है नमबर चार आलू को उबाल कर फ्रिज में अधिक समय के लिए नहीं रखना चाहिए क्योंकि इस से आलू के पोसक तत्तु विसेले पदार्थ में बदल जाते हैं नमबर पाँच अगर आप ग्लोइंग स्किन पाना चाहते हैं तो मसूर की डाल को बारिक पीस लें और उसमें एक चम्मच खटा दही और आधा चम्मच सहद मिक्स कर लें और इस पेस्ट को अपने चेहरे पर 10-15 मिनट के लिए लगाए रहने दें उसके बाद आप नॉर्मर पानी से धोलें इसके चम्मकदार हो जाएगी नमबर च्छे रोजाना सुबह खाली पेट पांच पत्ते नीम के चबा कर खा लेने चाहिए पेट की कई सारी बिमारियों से बचे रहेंगे अगर आप हर सुबह बिना कुछ खाए अजवाइन का पानी पीएंगे तो इससे वजन तेजी से कम करने में मदद मिलेगी और बैली फैड भी कम हो जाएगा अगर आप रात के वक्त अजवाइन को पानी में भीगोना भूल जाए तो सुबह के वक्त एक गिलास पानी में एक चमच अजवाइन मिलाकर बरतन में उबाले अब इसमें तुलसी के चार पाज पत्ते मिलाएं और उबालते रहें आखिर में गैस बंद कर दें और गुनगुना होने तक छान कर पी लें पालक एक ऐसी सबजी है जो सेहत के लिए बहुत ही फाइदेमंद मानी जाती है इसमें फाइवर और एंटि ओक्सिडेंट भरपूर मातरा में होते हैं जो शरीर में ब्लेट कोलेस्टरॉल लेवल को कम करने में मदद करते हैं इसके नियमित सेवन से कई शारी बिमारियों का खत्रा कम हो सकता है नमबर दस पाचन संबंदी दिक्कतों को दूर करने के लिए हींग अजवाईन और काला नमक का पानी पीना काफी हल्दी सावित हो सकता है इससे अपच की परेशानी को दूर करके पाचन तंत्र को दुरुस्त किया जा सकता है साथ या तेजी सेवजन कटाने में प्रवावी हो सकता है नमबर ग्यारा हल्दी और दूद का मिस्रण हमारी शेहत के लिए बहुत ही फाइदे बंद होता है आजकर हल्दी मिला हुआ दूद गोल्डन मिल्क के नाम से खुब बेचा जा रहा है इसका सेवजाना शेवन करने से आपकी शरीर के इम्मेनिटी बूस्ट होती है और आपकी बिमारियों दूर रहती है रात में सोने से पहले आदा चम्मच हल्दी एक गिलास दूद में मिलाकर पीने से आपका शरीर उर्जा से भर जाता है अगर आपके घुटनों से जैदा आवाज आती है तो आप इससे निजात पाने के लिए रो जाना एक्सेसाइज करें इससे आपको थोड़ी राहत मिलेगी नमबर तेरा कोसिस करें कि सुबह उटते ही सबसे पहले गुनगुना पानी पी है इसके अलावा आपको पूरा दिन गुनगुना पानी का सेवन करना चाहिए इससे अधिक कैलोरी बर्न करने में मदद मिलती है नमबर चोड़ा रात के समय दही का सेवन नहीं करना चाहिए इससे खासी जुखाम की समस्या हो सकती है नमबर पंदरा साट की उम्र में तीस का दिखना है तो किस मिस खाएं नमबर सोला अगर धूप की वज़े से आपकी तुचा का रंग काला पड़ गया हो तो आलू का इस्तेमाल फाइदे मंद होता है आलू के इस्तेमाल से चहरे का काला पन दूर हो जाता है आलू का रस तुचा के लिए बहुत ही फाइदे मंद है क्योंकि इसमें ब्लीचिंग गुण होते हैं आलू का रस निकाल कर चहरे पर लगाएं और कुछ देर तक रखें इसके बाद अपने चहरे को साफ फानी से धो लें नमबर सत्रा स्किन के सफाई करने के लिए सबसे अच्छा होता है कच्चा दूद इसके साथ चावल का आटा इस्तेमाल करने से फाइदा दो गुना हो जाता है चावल के आटे को दूद में मिला कर कुछ देर भीगो कर रख दें इसके पेस्ट को चहरे पर और गर्दन पर अच्छे से लगाएं नमबर अठारा अगर आपको नीद ना आने की वज़े से परिशान हैं तो भीगे वे अक्रोट का सेवन करें क्योंकि अक्रोट में मेला थी नामकता तो होता है जिससे नीद अच्छी आती है नमबर 19 बीपी कम हो रहा है या आपको कमजोरी महसूस हो रही है तो एक गिलास पानी में सेधा नमबक मिला कर पी लें इससे आपको तुरंत आराम मिल जाता है नमबर 20 ताजी नीम की पत्तियों का अरस निकाल कर गुलाब जल के साथ मिला कर चेहरे पर रो जाना रात को सोने से पहले लगा ले ऐसा करने से चेहरे के दाने पिंपल्स और उसके निसान गायब होने लगते है नमबर 21 जोजाना चार खजूर का सेवन करना आपके स्वास्त के लिए बहुत ही फायदे मंद होता है या शरीर की कमजोरी को तूर करने में बहुत ही लाबदयक होता है नमबर 22 तील को दूद में भिगोकर उसका पेस्ट बनाकर चेहरे पर लगाने से चेहरे पर गलो आता है और चेहरे का रंग निखरने लगता है नमबर 23 यदि आपको माइगरेन की समश्या है तो नाक में गाई का सुद्ध घी डालने से आपको बहुत फाइदा मिलेगा नमबर 24 खाना खाने के आदा घंटे पहले नमक के साथ अद्रक का सेवन करने से भूख बढ़ने लगती है नमबर 25 महिलाओं को लंबे समय तक खुबसूरत और जवान रहना है तो इसके लिए विटामिन E भरपूर चीजें खाएं विटामिन E हमारी स्किन बाल और नाकुनों को सुंदर बनाने में मदद करता है जुरिया दाग दब्बे दूर करने के लिए विटामिन E जरूरी है ये एगजिंग को रोकने वाला विटामिन कहा जाता है विटामिन E के लिए वादाम, पीनट, बटर और पालक का सेवन करें बढ़ती उम्र में लोगों को हड़ियों से जुड़ी परिशानी बिमार बना देती है खास तोर से महिलाओं को हड़ियों में, दर्द, जोड़ों में, दर्द की समझ्या होती है इसकी वज़ा से विटामिन D और केल्सियम की कमी होती है इसलिए विटामिन D और केल्सियम से भरपूर, दूद, पनीर, मश्रूम, सोया, उत्पाद, मखन, फैटी सिट, फैटी फिस, दलिया और अंडा जरूर खाएं नमबर 27 यदि आपको कहीं मोच आ गई हो तो भेड़ के दूद की हलके हाथों से मसाज करें और कुछ दिन तक ऐसा करने से आपको मोच बिल्कुल ठीक हो जाएगी नमबर 28 चेहरे पर टमाटर को काट के आधे टमाटर में थोड़ी सी कॉफी डालकर चेहरे पर हलके हाथों से एक से दो मिनट मसाज करें और फिर चेहरा खिल उठेगा नमबर 29 खुटने में दर्द है तो अकरोट की गिरी खाएं फाइदा मिलेगा नमबर 30 दहीक को बालों की जड़ों में लगाने से बाल मुलाइम हो जाते हैं और दिमाग को भी ठंडक मिलती है गर्मियों के मौसम में हफते में दो बार ऐसा करें नमबर 31 बड़ा हुआ पेट कम करने के लिए रात को गुड़ के दो टुकड़े खाकर गरम पानी पी लें नमबर 32 चंदे विरों में मोटापा कम करना हो तो दिन भर के खाने में गेहु बाजरा उमूंग और चावल का सेवन करें इस साबुत अनाच का सेवन आप दिन भर में खाने में करें फाइवर से भर पूर ये अनाच पेट को लंबे समय तक भरा रखेगा जिससे आपको ओवरेटिंग से बचे रहेंगे अनाच का सेवन खिचड़ी के रूप में कर सकते हैं नमबर 33 जो औरतें रोजाना सुबर खाली पेट सेव के बीजो का सेवन करती है उनको कब जिगी दिकत नहीं होती है नमबर 34 जिन महिलाओं को पीलिया की बिमारी है वह गेहु के दाने के वराबर चूना गन्ना के गन्ने के रस में मिलाकर पीले इससे पीलिया बहुत ही जल्दी ठीक हो जाता है नमबर 35 जो औरतें अपने चेहरे पर मलाई लगाती है उनके चेहरे पर क्लोइंग और मुलाइम रहता है क्योंकि मलाई में कुछ ऐसे पोसक चत्रू होते हैं जो इसकिन के लिए काफी फायदे मंदो होते हैं आप मलाई में गुलाब जल मिलाकर अपने चेहरे पर लगाएं सूखने के बाद ताजे पानी से चेहरा धोलें नमबर 36 आलू और प्याज को एक से एक ही टोकरी पे नहीं रखना चाहिए इससे आलू और प्याज जल्दी खराब हो जाते हैं वीडियो देखने के लिए